प्रणाम दोस्तों, बात है उन्नीस सौ उन्यासी की। शाम के छह बज रहे थे और एक किसान मेला कुचला कुर्ता और धोती पहने हुए इटावा जिले के उसराहार थाने में अपने बैल के चोरी होने की रिपोर्ट लिखवाने पहुंचता है। जब किसान वहां पर चोरी होने की रिपोर्ट लिखवाने की बात करता है तो वहां पर उपस्थित छोटे दरोगा ने पुलिसिया अंदाज में चार पांच आड़े टेढ़े प्रश्न किए और उस किसान को बिना रिपोर्ट लिखे ही चलता किया। जब किसान वहां से जाने लगा तभी उसके पीछे एक सिपाही आता है और कहता है, बाबा कुछ खर्चे पानी के पैसे दे दो, आपकी रिपोर्ट लिख जाएगी। किसान और उस सिपाही दोनों में आपस में बहस होती है और थोड़ी देर तक बात चलती है और अंत में पैंतीस रुपए में रिपोर्ट लिखना तय होता है। मुंशी ने रिपोर्ट लिखकर किसान से कहा कि बाबा हस्ताक्षर करोगे या फिर अंगूठा लगाओगे? किसान ने कहा कि हस्ताक्षर करूंगा। तब मुंशी ने वो दफ्ती जिस पर प्राथमिकी का ड्राफ्ट लिखा हुआ था आगे बढ़ाई। किसान ने पेन के साथ साथ जिससे अंगूठा लगाते हैं वो स्याही का पेड़ भी उठाया। तो मुंशी आश्चर्य में पड़ गया कि जब बाबा हस्ताक्षर करेंगे तो फिर ये अंगूठा लगाने वाला स्याही का पेड़ क्यों उठा रहे हैं। किसान ने हस्ताक्षर में नाम लिखा चौधरी चरण सिंह और अपने मेले कुर्ते की जेब से मुहर निकाली और वहां पर ठोक दी, जिस पर लिखा था प्रधानमंत्री भारत सरकार। यह देखकर पूरे थाने में हड़कंप मच गया। दोस्तों, ये किसान कोई और नहीं, हमारे देश के पांचवें प्रधानमंत्री और किसान नेता आदरणीय श्री चौधरी चरण सिंह जी थे, जो कि थाने में किसानों की सुनवाई का औचक निरीक्षण करने के लिए आए थे। अपनी कारों का काफिला थोड़ी दूर खड़ी करके और अपने कुर्ते पर मिट्टी डालकर थाने में पहुंच गए थे। दोस्तों, आज हमारे देश को ऐसे किसान नेता की सख्त जरूरत है जो हमारे देश के अन्नदाताओं की आवाज़ को बुलंद कर सके और उनको उनकी मेहनत का पारितोषिक दिला सके। इसीलिए चौधरी चरण सिंह जी की याद में तेईस दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए। आप सबका कीमती समय देकर वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।